नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपके साथ उपस्थित हैं एक और नई कहानी लेके। और नई कहानी सुनाने से पहले आ, कुछ बातें जैसे मैं हमेशा कहता हूँ आज फिर कहना चाहूँगा। कुछ कमेंट्स आए थे जो रिपीटेड कमेंट्स हैं, जो कुछ पर्टिकुलर लोग ही कर रहे हैं, वो रिपीट ही कर रहे हैं और वो डिमोरलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं बार बार कि कुछ लोग गाली बक के जो हम डिलीट कर देते हैं। दूसरी तरफ एक कुछ कमेंट्स आते हैं कि मैं विकीपीडिया से देख के बोलता हूँ। तो खैर आज तक जो मैंने स्टोरीज़ की हैं वो किसी विकीपीडिया से देख के नहीं की हैं और मेरी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो सटीक होती है। और मैंने आज तक जो बहुत सारे पेपर्स आपको दिखाए या फ़ोटोज़ आपको दिखाए वो कहीं विकीपीडिया पे कहीं अवेलेबल नहीं थी और किसी मीडिया और पब्लिक डोमेन में अवेलेबल नहीं थी। तो किसी आपको सिर्फ वीडियोस को आ, क्या कहते हैं नीचे ले जाने के लिए बुरे कमेंट्स करने से यूट्यूब जो है उसकी एल्गोरिथम ऐसे चलती है कि उस पर बहुत नेगेटिव कमेंट्स आते हैं तो वो वीडियो को पुश बैक कर देता है, उसको प्रमोट नहीं करता है और उसको बिल्कुल एक तरह से ख़राब कर देता है। तो अगर कुछ लोग जो ये कोशिश कर रहे हैं तो वो कोशिश इस तरह की ना करें तो वो अच्छा रहेगा। दूसरी तरफ जो आज की कहानी है वो आज की कहानी ये है कि मुंबई माफिया और साउथ माफिया की ही है, खासकर शेट्टी कम्युनिटी की, और ये आपस में कैसे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं ये आप कहानी में अपने आप पता चल जाएगा। तो जो आज की कहानी है वो है muthappa rai की। muthappa rai muthappa rai जो है वो शेट्टी कम्युनिटी का है और कहते हैं कि जो शेट्टी कम्युनिटी है वो बहुत ही स्ट्रांग है आपकी कर्नाटका स्टेट में और साथ कर साउथ के आ, आ, कुछ एरियाज में including Kerala and some part of Tamil Nadu also. और दूसरी तरफ जो ये जो कम्युनिटी कहलाती है, अगर मैं गलत नहीं हूँ, वो कहलाती है बंट, बी यू एन टी. हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन सही ना हो, ये बंट कम्युनिटी कहलाती है ये जो शेट्टी के हिस्से, जो शेट्टी कम्युनिटी होती है। तो ये जो कहानी है muthappa rai के जीवन से है कि कहाँ से शुरुआत हुई और कहाँ इन्होंने ख़त्म किया, ये है। muthappa rai जो है पुतूर एक विलेज है कर्नाटका में, वहाँ पे कहते हैं पैदाइश हुई और वहाँ पे ही बड़े पढ़ लिख के नौकरी करी। नौकरी भी इन्होंने की नाइनटीन एटीज़ में, कहते हैं इन्होंने जो नौकरी की वो विजया बैंक में की। और नाइनटीन एटीज़ में जब विजया बैंक में ये नौकरी कर रहे थे तो कहा जाता है कि ये वहाँ से नौकरी से निकाल दिया गया। और निकालने के पीछे का कारण ये था कि कुछ लोग जो बताते हैं वो ये बताते हैं कि इन्होंने, muthappa rai ने कोई जो है फ्रॉड किया था चेक्स का। अगर मैं आपको बताऊं, अब तो खैर सीबीएस बैंक हो गए, अब तो सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक हो गया है और इंटरनेट से कनेक्टेड है तो सारी डिटेल्स हो मिल जाती है बैंक्स को। तो पहले क्या होता था, चेक होते थे कि आपने एक कोई चेक काटा, वो दूसरी ब्रांच में जाएगा, कई दिन लगेंगे, फिर पैसा आएगा। तो इसी बीच में आदमी बहुत सारे खेल कर लेता था, वो जो टाइम लिमिट होती थी। तो जो आ, इन्होंने कुछ बोगस चेक का कुछ फ्रॉड किया जिसकी वजह से बैंक ने इनको नौकरी से निकाला और कुछ शायद कुछ पेनल्टी भी लगी थी। दूसरी तरफ muthappa rai का बयान आता है कि नहीं आ, मैंने कोई बैंक में फ्रॉड नहीं किया, मैंने अपनी इच्छा से आ, बैंक में नौकरी छोड़ी, यानी कि मैंने अपनी मर्ज़ी से बैंक में नौकरी छोड़ी। और बैंक से निकाले जाने के बाद इन्होंने शादी की और शादी की कहते हैं कि एक रीटा नाम की लड़की से की, सॉरी रेखा नाम की लड़की से शादी की। और जो रेखा नाम की लड़की से शादी करने के बाद अब घर तो चलाना ही है सबको, जब घर चलाना है तो वहाँ से बैंगलोर muthappa rai पहुँचा। muthappa rai बैंगलोर से पहुँचने के बाद जो जीवन की शुरुआत हुई, जो कहते हैं वो बैंगलोर में लेडीज़ बार में रिसेप्शनिस्ट की इन्होंने नौकरी की। जब रिसेप्शनिस्ट की नौकरी की लेडीज़ बार में तो आ, उस लेडीज़ बार का जो नाम था वो था उमर खयम, जो कि ब्रिगेड रोड पे थी। और जैसे कि नाइनटीन एटीज़ और नाइन्टीज़ काफ़ी कुछ लोकल माफियाज जो थे वो कंट्रोल करते थे। और आपको याद होगा कि हफ्ता वसूली बहुत हुआ करती थी एक टाइम में, हर छोटी जगह में, हर बड़ी जगह में आपको हफ्ता वसूली होती थी। तो वहाँ पे भी कुछ लोग जो थे वो हफ्ता वसूली करने के लिए उस बार में आया करते थे जो लेडीज़ बार थी। और जो लोकल गुंडे होते थे, लोकल छुटभैया होते थे, वो हफ्ता वसूलने वहाँ आते थे। जब हफ्ता वसूलने आए तो कहते हैं muthappa rai की वहाँ से उन लोगों से लड़ाई हुई। और लड़ाई होने के बाद muthappa rai ने सोचा कि अब यहाँ पे जो है हमें अपने लोग होने चाहिए जो लोकल लोगों से लड़ाई कर सकें और उनको उनकी जगह पहुँचा सकें। तो कहते हैं muthappa rai ने कुछ अपनी ही कम्युनिटी के लोगों को मैंगलोर से बुलाया और उनको बॉडीगार्ड की तरह इस्तेमाल किया। और दूसरी तरफ जो कहा जाता है कि एटीज़ जो है, जो पूरा बैंगलोर है, नाइनटीन एटीज़ का जो एरा था, उसमें जो बैंगलोर जो था वो कंट्रोल्ड होता था ऑयल कुमार के नाम से। एक व्यक्ति था ऑयल कुमार, जिसको बूट house कुमार के नाम से भी जानते थे, और दूसरा व्यक्ति था एमपी जयराज। ये लोग कहते हैं कि बैंगलोर को पूरा कंट्रोल किया करते थे। दूसरी तरफ एक और मुथप्पा की राय की लाइफ में एक बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर है जो कि amar alva है, जो बैंगलोर से है। और वो उस समय लोकल यूनियन, स्टूडेंट यूनियन का लीडर होता था और कहा जाता था कि बहुत सुंदर होता है, बहुत सुंदर और हैंडसम व्यक्ति था वो amar alva. तो जो कॉमन पिक्चर है अमर अल-, अल्वा की वो इंटरनेट पे अवेलेबल है, लेकिन मैं आपको एक amar alva की एक फ़ोटो दिखा रहा हूँ, वो अब शायद इंटरनेट पे कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है, वो एक्सक्लूसिवली मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो स्क्रीन पे आप देख ही रहे हैं। तो ये amar alva की एक्सक्लूसिव पिक्चर है जो कि रेयर पिक्चर है जो अभी तक किसी के पास नहीं है। तो दूसरी तरफ जब amar alva जो था वो कहते हैं कि sharad shetty और अशोक शेट्टी का लैंडिंग एजेंट था मैंगलोर में। और जब एटीज़ नाइन्टीज़ में ninety two sorry not ninety two ninety four I would say ninety two और नाइन्टी फोर के आसपास जो है जब मनमोहन सिंह फिनेंस मिनिस्टर थे तो नरसिम्हा राव की सरकार के टाइम पे तो उन्होंने पॉलिसी निकाली थी कि टैक्स फ्री की, कि आप इंपोर्ट करेंगे तो गोल्ड पे टैक्स नहीं रहेगा कुछ चीज़ पे तो टैक्स फ्री। उससे पहले जो जितने भी ज़्यादा क्रिमिनल्स थे वो स्मगलिंग किया करते थे, खासकर गुड्स की और इलेक्ट्रॉनिक्स की और गोल्ड की, सिल्वर की, इन सब की स्मगलिंग करते थे क्योंकि टैक्सेशन बहुत हाई था। तो जो amar alva था वो sharad shetty और अशोक शेट्टी के लिए काम करता था और मैंगलोर में इनका गोल्ड स्मगलिंग का लैंडिंग एजेंट था। तो amar alva जब लैंडिंग एजेंट था और कहते हैं कि sharad shetty के साथ जो है amar alva जो है बहुत अच्छा दोस्त बना आपका सुभाष सिंह ठाकुर, सुनील सावंत यानी सौत्या, फ्रांसिस करके एक क्रिमिनल रहा उसका, और आपका दूसरी तरफ रमेश पुजारी, मंगेश, ये जो थे ये सारे जो गैंगस्टर थे कहते हैं amar alva से मिलने जाया करते थे और मैंगलोर में उसी के साथ रुका करते थे। दूसरी तरफ amar alva बहुत अच्छा दोस्त कहते हैं कि muthappa rai का बना और कहते हैं कि muthappa rai को किसी ने कांटेक्ट किया एमपी जयराज सिंह को ख़त्म करने के लिए, और जब ये ख़त्म हुआ तो इसमें बहुत सारा पैसा भी इन्वॉल्व था जो muthappa rai को कहते हैं मिला, और muthappa rai ने कांटेक्ट किया amar alva को, और amar alva ने आ, कहते हैं कि जो सुपारी है वो आगे दी आपकी सुभाष सिंह ठाकुर, सौत्या, फ्रांसिस, मंगेश को। ये एक पूरी टीम जो थी कहते हैं कि मैंगलोर जाती है और सॉरी बैंगलोर जाती है, और वहाँ पे ये पूरी टीम जो है बैंगलोर जाती है और वहाँ पे जो है एमपी जयराज को जो है 35 गोलियाँ मारती है, और कहते हैं कुछ गोलियाँ जो हैं उसके सिर में भी लगी और बहुत सारी जगह लगी, और कहते हैं कि उसके बाद जो पूरा जो बेंगलोर एरिया था वो ऑयल कुमार के अंडर में आ गया। और कहते हैं कि ये सारा फिल्म जो पैसा था इस ऑपरेशन के लिए वो ट्रांसफ़र, वो पूरा फाइनेंस किया गया ऑयल कुमार के द्वारा। दूसरी तरफ एक और बात और सामने आती है। दूसरी तरफ जब ये किस्सा हो जाता है कि एमपी जयराज मर जाता है, ऑयल कुमार को पूरा टेक ओवर मिल जाता है और ऑयल कुमार पूरा जो है उसको कंट्रोल कर रहा होता है बैंगलोर को, तो muthappa rai जो है कि मन में एक घृणा हो जाती है, एक ज्वेलसी आ जाती है कि भाई अब ऑयल बैंगलोर जो है ऑयल कुमार के अंडर में है, तो वो एक प्लानिंग करता है ऑयल कुमार, कुमार को ख़त्म करने की। ऑयल कुमार को ख़त्म करने के लिए उसे बीच में पता चलता है कि ऑयल कुमार जो है अकेला आ रहा है अपने फ्लाइट में, तो कहते हैं कि ऑयल कुमार को मारने के लिए इसने जो है कुछ लोगों को हायर किया। अमर को ऑयल कुमार जब अपने फ्लाइट पे पहुंच रहा होता है तो उसको गोलियों से मार दिया जाता है। दूसरी तरफ जब ये बात amar alva को पता चलती है कि muthappa rai ने ऑयल कुमार को मार दिया है, तो amar alva जो है बहुत गुस्सा होता है, क्योंकि ऑयल कुमार ने ही एमपी जयराज को मारने के लिए फाइनेंस किया था और वहाँ से वो पैसा amar alva को पहुँचा था। तो amar alva से amar alva जो है muthappa rai से बहुत ही गुस्सा होता है और बहुत कुछ उल्टा सीधा भी कहा कह, कहता है, ऐसा लोग कहते हैं। दूसरी तरफ एक और बात है कि जो ऑयल कुमार की जो विडो होती है वो जो है आपके उससे शादी कर लेता है और कहते हैं हाथ मिला लेते, मतलब एक तरह से उसके साथ हाथ मिला लेता है, कुछ लोग कहते हैं शादी कर लेता है। जो ऑयल कुमार की वाइफ का नाम था वो था रीटा, और जो कि रीटा जो थी एक एक्ट्रेस थी लोकल फिल्म में, वहाँ की लोकल फिल्म इंडस्ट्री में। और उसी बीच में amar alva जो है सुभाष सिंह ठाकुर, सौत्या और फ्रांसिस दो बार बैंगलोर आते हैं टू किल muthappa rai, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। इसी बीच में जो है muthappa rai जो अशोक शेट्टी की हेल्प लेता है और amar alva को बैंगलोर मैंगलोर में 1990 में मरवा देता है अशोक शेट्टी के द्वारा। ये कहते हैं अशोक शेट्टी के द्वारा, क्योंकि अशोक शेट्टी जो है sharad shetty ये दोस्त थे, लेकिन ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं आई कि अशोक शेट्टी की हेल्प ली थी muthappa rai ने और इसको amar alva को मरवाने के लिए। amar alva को तब मारा 1990 में जब वो अपनी बेटी के लिए कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करने जा रहा था, अपनी बेटी की शादी के कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए वो मैंगलोर में जा रहा था। और जब ये amar alva पे अटैक होता है तो अशोक शेट्टी कहते हैं और muthappa rai बैंगलोर में होते हैं और वहाँ से ये पूरी प्लानिंग करते हैं। muthappa rai जब एक कोर्ट केस की अटेंड कोर्ट को अटेंड कोर्ट केस को अटेंड कर रहा था जो कि अमर अल्वास की मर्डर के ऊपर थी, तो कहते हैं कि इसी बीच में उसके ऊपर हमला किया आपके आ, कुछ लोगों ने, जो कि फ्रांसिस जो amar alva का दोस्त था उसके द्वारा एक सलेन करके एक लड़का था जिसको फ्रांसिस ने ही ट्रेन किया था, और वो कहते हैं कि वकील की ड्रेस में कोर्ट पहुंचा था और वहां पे muthappa rai के ऊपर गोलियां चलाई थी। और कहते हैं कि कुछ गोलियां जो हैं, चार पांच बुलेट जो हैं muthappa rai को लगी भी थी, और कहा जाता है कि एक गोली जो है उसकी किडनी में लगी थी जो कि डैमेज हुई थी, और लेकिन वो किसी तरह अपने आप को बचा लेता है। और दो साल तक कहते हैं कि muthappa rai हॉस्पिटलाइज रहा, और जब हॉस्पिटल से निकल के आया तो कहते हैं कि muthappa rai ने sharad shetty को कॉल किया। sharad shetty को कॉल करने के बाद sharad shetty से वो कहता है कि मुझे यहाँ से निकलना है, आप मुझे dubai बुला लीजिए। तो sharad shetty जो है muthappa rai को dubai बुला लेता है। दूसरी तरफ जब muthappa rai dubai पहुंचता है तो sharad shetty उसको इंट्रोड्यूस कराता है छोटा शकील और दाऊद इब्राहिम से। बस यही कहा जाता है कि इंट्रोड्यूस किया जाता है, कोई साथ में कुछ ऐसा muthappa rai और इन्होंने कोई ऐसा कोई ख़ास बिजनेस नहीं किया। लेकिन मुत-, muthappa rai कहते हैं कि जो पैसा उसके पास था और जो sharad shetty से हेल्प मिली, क्योंकि शेट्टी कम्युनिटी आपस में एक दूसरे को बहुत हेल्प करते हैं, तो जो शेट्टी कम्युनिटी थी कहते हैं कि muthappa rai को हेल्प की और muthappa rai ने dubai में, वियतनाम में और आपके वियतनाम में, रशिया में आ, कुछ डांस बार्स खोली। और साथ में ये भी कहते हैं कि आ, जो मेरे पास पेपर्स नहीं है तो मैं इस पर बिलीव नहीं कर सकता आ, कि वहाँ पे मॉल भी खोला dubai में muthappa rai ने। उसके बाद बाद में muthappa rai जो है एक्सटॉर्शन के बिज़नेस में आता है और वहाँ से dubai से बैठ के एक्सटॉर्शन करना शुरू करता है। और एक केस सामने आता है कि एक, वो केस बताने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि जब ये एक्सटॉर्शन शुरू करता है muthappa rai dubai बैठ के, क्योंकि कहते हैं कि बहुत सारी चीज़ें नाम पे चलती थी, तो कहते हैं कि sharad shetty लोग को दुनिया जानती थी कि ये दाऊद इब्राहिम के और ख़ास है, तो कहते हैं कि muthappa rai जो है झूठा नाम लेके एक्सटॉर्शन किया करता था डी कंपनी के लोगों का, ऐसा कहा जाता है और ऐसा कोई प्रूफ नहीं आया अभी तक। तो muthappa rai जो था वहाँ बैठ के एक्सटॉर्शन करता था और बिना किसी को बताए, बताए मुझसे मेरा मतलब है sharad shetty की नॉलेज में ये बात नहीं थी कि एक्सटॉर्शन चल रहा है। और क्योंकि sharad shetty का जो मेनली जो बिज़नेस था वो होटल्स का था, किसी और दिन sharad shetty की केटी की कहानी करेंगे तो उसमें बताएंगे। तो sharad shetty का जो मेन बिज़नेस वो हमेशा होटल्स का, स्मगलिंग का और क्रिकेट पे बैटिंग का रहा, और गोल्ड स्मगलिंग में वो दाऊद इब्राहिम का और छोटा शकील के का ख़ास पार्टनर भी रहा। दूसरी तरफ एक्सटॉर्शन के पैसों से बहुत सारे पैसे बनाए, करोड़ों रुपए, कई सौ करोड़ रुपए एक्सटॉर्शन से बनाए। दूसरी तरफ एक बिल्डर था जिसका नाम था सुब्बा राजू, जो एक बिल्डर था, उसको एक्सटॉर्शन किया था muthappa rai ने, लेकिन एक्सटॉर्शन में उसने मना कर दिया कि मैं कोई पैसा नहीं दूंगा, तुम्हें जो करना है कर सकते हो। तो उसको मानने के लिए कहते हैं कि एक मुंबई के एक शूटर को हायर किया, यूसुफ बचकाना, जो बहुत जाना पहचाना नाम है, आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा यूसुफ बचकाना। और कहते हैं कि वो उस समय छोटा राजन के गैंग के लिए काम करता था और उसने हायर किया यूसुफ बचकाना को, और यूसुफ बचकाना वहाँ गया और जो बिल्डर था सुब्बा राजू उसका मर्डर कर दिया। लेकिन यूसुफ बचकाना जो है पुलिस के द्वारा सॉरी लोकल पब्लिक जो वहाँ थी उन्होंने उसको पकड़ लिया और पुलिस को सौंप दिया। और जब वो यूसुफ बचकाना पकड़ा गया तो muthappa rai ने उसको हेल्प देने से मना कर दिया। जो लोग अंडरवर्ल्ड को जानते हैं, जो क्राइम्स क्रिमिनल्स को जानते हैं, वो ये जानते हैं कि जब अगर कोई क्रिमिनल पकड़ लिया जाता है जो कि मर्डर करने गया है, तो जो उसको हायर करता है वो उसकी पूरी कोर्ट केसेस के पैसे वो देता है, उसकी फैमिली जब तक वो जेल में उसकी फैमिली का घर बार का खर्चा, बच्चों का खर्चा वो आदमी देता है। लेकिन muthappa rai ने उसको ये करने से मना कर दिया। इससे यूसुफ बचकाना बहुत गुस्सा होता है और वो कसम खाता है कि जब तक वो आ, आ, muthappa rai को नहीं मार लेगा तो अपने सर के बाल नहीं कटवाएगा। ये ऐसी कसम खाते हैं। दूसरी तरफ एक और कहानी सामने आती है कि जब sharad shetty को ये बात पता चलती है कि इसने सुब्बू राजा को मरवा दिया, बहुत सारे पैसे एक्सॉर्शन से कर रहा है, तो वो चुपचाप से dubai में अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म करते हैं sharad shetty कि ये जो व्यक्ति है muthappa rai, ये फेक पासपोर्ट पे है, और फेक पासपोर्ट पे होने की वजह से उसको डिपोर्ट कर दिया जाता है इंडिया। और इंडिया में जब डिपोर्ट होता है तो उसकी उसको जेल ले जाया, मतलब अरेस्ट कर लिया जाता है और केसेस चलते हैं। तो इससे muthappa rai बहुत गुस्सा होता है और बहुत ज्वेलस फील करता है कि sharad shetty ने मेरे साथ धोखा किया है। अब जब sharad shetty ने धोखा किया है, इसी बीच में छोटा राजन के ऊपर बैंकॉक में हमला होता है, और बैंकॉक में हमला होता है तो छोटा राजन जो है संतोष शेट्टी के द्वारा muthappa rai को कांटेक्ट करता है और कहते हैं कि muthappa rai को जब कांटेक्ट करते हैं करता है तो एक नाम सामने आया, मैं आपको बताता हूँ, मुदना कोटियन करके एक नाम है। मुदना कोटियन को जो है muthappa rai इंट्रोड्यूस कराता है छोटा राजन को, और छोटा राजन उसको dubai भेजता है, क्योंकि ये जो मुदना कोटियन है ये आ, कहते हैं कि लोकल जो बंट लैंग्वेज होती है, जो शेट्टी कम्युनिटी बोलती है, वो उसका बहुत अच्छा जानकार था। और वो जानकार होने की वजह से उसको वो dubai भेजते हैं और उसकी नौकरी लगती है इंडिया क्लब में, इंडिया स्पोर्ट्स क्लब में। ये स्पोर्ट्स क्लब वो था जिसमें sharad shetty board of directors में भी था और वहाँ पे डेली शाम को स्नूकर खेलने sharad shetty जाया करता था। तो वहाँ पे इस मुडना कोटियन की जो है जॉब लगाई जाती है थ्रू muthappa rai, क्योंकि muthappa rai ने ही ये लड़का दिया था और छोटा राजन ने कांटेक्ट किया था muthappa rai को थ्रू संतोष शेट्टी। और दूसरी तरफ जब ये आदमी की नौकरी लग जाती है तो इसका काम होता है sharad shetty से दोस्ती करने का, क्योंकि लोकल लैंग्वेज बोलता था। तो आप ये विदेश में अगर आप कोई रह रहा है और उसको अपनी कम्युनिटी का कोई मिल जाए, अपनी देश की भाषा का बोलने वाला मिल जाए, तो आप उससे बहुत जल्दी इंटरेक्ट करते हैं और एक दोस्ती हो जाती है। तो कहते हैं कि इसने उससे कोटियन ने sharad shetty से दोस्ती की और बाद में sharad shetty के मर्डर में भी इसका ही इन्वॉल्वमेंट रहा, जहाँ पे कहते हैं कि तीन लोगों को भेजा गया। आ, मैं एक मिनट नाम आपको बताता हूँ जो लोग गए थे। करण सिंह, मान सिंह, विमल कुमार और कोटियन। इन तीन लोगों ने sharad shetty का इंडियन स्पोर्ट्स क्लब में पांच गोलियां मार के, वो भी सिर में, आ, हत्या कर दी थी, जो अरेस्ट भी हुए बाद में। दूसरी तरफ एक और कहानी सामने आई थी जो मुझे पता चलती है कि शरद, जब ये sharad shetty की मर्डर की प्लानिंग हो रही थी, ये कहानी किसी ने मुझे बताई थी, ये बातें मुझे किसी ने बताई थी कि छोटा राजन की दोस्ती थी sharad shetty से और शुरू से। तो दो दिन जब पहले sharad shetty के मर्डर से पहले छोटा राजन फ़ोन करता है sharad shetty को और बहुत अच्छे से बातचीत करता है, लेकिन किसी को ये नहीं पता था कि छोटा राजन जो है sharad shetty की मर्डर की प्लानिंग कर रहा है। दूसरी तरफ एक और कहानी सामने आती है कि संतोष शेट्टी की हेल्प की थ्रू, कहते तो ऐसा ही है कि एक शिप, एक या, यॉट जाता है इंडिया से, मुंबई से, मुंबई पोर्ट से, और कहते हैं कि उसमें बहुत सारे सोफिस्टिकेटेड हथियार होते हैं यॉट में, जो इस, और वो यॉट जो है इंडिया स्पोर्ट्स क्लब के कहते हैं कि बाहर खड़ा होता है, क्योंकि कुछ लोग ऐसा बताते हैं कि उस यॉट में बहुत सारे हथियार पहुंचे थे और उन हथियारों से ही आ, हत्या हुई थी। और कहते हैं कि ये यॉट जो है, ये हथियार जो हैं पहुंचाने में सबसे बड़ा हाथ संतोष शेट्टी का रहा था, ऐसा कहते हैं। लेकिन सच्चाई क्या है ये तो बहुत मुश्किल लोग से ही जान पाते हैं, क्योंकि अंडरवर्ल्ड एक ऐसी दुनिया है कि इसके बारे में जितना जानो उतना कम पता चलता है। मतलब आप जितना जानते हैं, जानते जाते हैं, जितनी बातें आपको पता चलती है तो आप कहते हैं कि ये ऐसा है, वो वैसा है, तो बहुत कुछ ऐसा है। ये कह सकते हैं कि जो चीज़ आप लोग सुनते हैं, टीवी पे देखते हैं, वो टिप ऑफ आइसबर्ग है। बहुत सारी डिटेल जो होती है वो पता ही नहीं चलती है। दूसरी तरफ जैसा मैंने इससे पहले बताया कि यूसुफ रजा, सॉरी, यूसुफ बचकाना ने आ, कसम खाई थी कि जब तक muthappa rai को नहीं मार देगा तब तक आ, वो उसको अपने सिर का सिर के बाल नहीं कटवाएगा। आ, ऐसा उसने कसम खाई थी कि muthappa rai ने, सॉरी यूसुफ बचकाना ने। तो यूसुफ बचकाना ने अपने भाई को रज्जाक को आ, बोला कि तुम राय को मारो, और राय जो है पहुंचता है बैंगलोर, लेकिन रज़ाक जो है अरेस्ट हो जाता है बैंगलोर में, और कहते हैं कि उसका अरेस्ट होने से, मतलब अरेस्ट होता है, कुछ लोग कहते हैं कि फेक एनकाउंटर हो जाता है, लेकिन पुलिस कहती है कि नहीं, उसकी आने की टिप हमें मिली थी तो उसने हम पे उल्टी फायरिंग की थी, तो इस चक्कर में उसका एनकाउंटर हो गया। दूसरी तरफ आज की तारीख में जो muthappa rai का जो बिजनेस है, कहते हैं तीस हज़ार करोड़ का है, थर्टी थाउजेंड करोड़ का बिजनेस है जो उसने एक्सटॉर्शन से, स्मगलिंग से और डांस बाज से और बहुत सारी चीज़ों से कमाया। और दूसरी तरफ एक और कहानी आई थी कुछ साल पहले, अफगानिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर आया था और डिफेंस मिनिस्टर कहते हैं कि muthappa rai से, क्यों muthappa rai के बिजनेस इंटरेस्ट की वजह से क्या, और एक वाइट कॉलर बिजनेस वो करता था, तो उससे मिलने डिफेंस मिनिस्टर अफगानिस्तान के पहुँचे थे। दूसरी तरफ muthappa rai ये भी कहता है कि उसे जो सबसे बड़ी थ्रेट है वो छोटा शकील से है, और क्योंकि छोटा शकील कभी जैसे छोटा राजन की प्लानिंग कर सकता है और लोगों की प्लानिंग कर सकता है, तो muthappa rai की भी प्लानिंग कर सकता है और उसके बिजनेस को चोट पहुंचाने का जो सबसे बड़ा काम कर सकता है वो छोटा शकील ही कर सकता है। दूसरी तरफ जो एक और चीज़ है कि muthappa rai अपनी सिक्योरिटी में कभी लोकल लोगों को नहीं रखा। कहते हैं कि जो उसके जितने भी बॉडी गार्ड्स हैं वो सब बिहार से हैं, जिनको उनको तोड़ा ना जा सके, उनकी डिटेलिंग ना निकाल पाए। इसी बीच में एक और कहानी सामने आती है कि आपके ये जो muthappa rai के ऊपर फिल्म बनाने की बात हुई और फिल्म बनाने के लिए ram gopal verma ने अनाउंस किया और उसके लिए vivek oberoi को साइन किया। और जो इस समय आप पिक्चर देख रहे हैं vivek oberoi और muthappa rai, कहते हैं कि ये पिक्चर उसी पार्टी की है जिसमें muthappa rai ने आ, मतलब जो फिल्म की अनाउंसमेंट की थी ram gopal verma ने muthappa rai के ऊपर। लेकिन ये फिल्म आगे बढ़ नहीं पाई, बन नहीं पाई, क्योंकि यूसुफ बचकाना ने नोटिस भेजा ram gopal verma को कि इसमें आप मेरा करेक्टर दिखा रहे हो और आप मेरी जानकारी के बिना मेरा करेक्टर नहीं दिखा रहे हो, तो आप ये फिल्म नहीं बना सकते हो। तो ये फिल्म बन नहीं पाई और रुक गई। दूसरी तरफ एक और चीज़ सामने आती है कि जो इसकी वाइफ थी, एक और इसकी लाइफ में एक और इंटरेस्टिंग चैप्टर है कि जो जिस जिससे इसने शादी की थी muthappa rai ने, रेखा से, उसका डेथ हो गई सिंगापुर में किडनी फेलियर से। और उसके बाद जो muthappa rai ने दोबारा शादी की, वो भी एक विडो से शादी की और उसकी कहते हैं कि उस लड़की जिस लड़की से इसने शादी की muthappa rai ने, उसकी दो बेटियां हैं। और जो इसके बिजनेस इंटरेस्ट में मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ कि muthappa rai के पास कहते हैं कि 250 तो घोड़े हैं रेस वाले, जो रेस में दौड़ते हैं, और वो सब आयरलैंड से बुलाए गए हैं। और बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो muthappa rai करता है, अपने प्रॉपर्टीज़ है, रियल एस्टेट में बहुत इन्वॉल्वमेंट है, बहुत सारी चीज़ें करता है जिससे इसने वाइट मनी अपना बनाया। और मतलब शुरुआत में क्रिमिनल एक्टिविटीज़ से फिर उस पैसे को वाइट करके वाइट कॉलर बिजनेस किया और बहुत सारी रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट कर रखा है इन बैंगलोर, बैंगलोर, केरला, तमिलनाडु, खासकर साउथ इंडिया में। दूसरी तरफ एक और ख़बर आई थी शाम कुछ साल पहले कि जो, जैसा कि मैंने आपको इस कहानी में पहले भी बताया कि muthappa rai को गोली लगी थी और उसकी किडनी ख़राब हो गई थी, दो साल हॉस्पिटल रहा <coughs> सॉरी। तो जो लेटेस्ट न्यूज़ थी कि इसने किडनी ट्रांसप्लांट कराया अपना सिंगापुर में, आ, क्योंकि वो किडनी ख़राब होने की वजह से अभी कुछ साल पहले किडनी ट्रांसप्लांट सिंगापुर में कराया, लेकिन आ, वो फंक्शनली प्रॉपरली नहीं कर रहा है। और लेटेस्ट न्यूज़ ये थी कि एम्स में भर्ती था muthappa rai और उसके बाद उसको वहाँ से अपोलो भेज दिया गया चेन्नई और कहते हैं कि इसके लंग्स में भी कुछ डिजीज़ है जिसकी वजह से वो सर्वाइव कर रहा है। कुछ लोग कहते हैं कि muthappa rai जो है मुश्किल से छः से सात महीने ही जी पाएगा और कुछ लोग कहते हैं कि कितने साल जी पाएगा ये कोई नहीं कहता, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि ती, ती, इतनी तबीयत ख़राब है कि तीन से छः महीने जी पाएगा। muthappa rai पे केसेस चले और बहुत सारे केसेस में बरी भी हुआ, लेकिन कोई चीज़ पे जिसने एक्सटॉर्शन क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इसको किसी में भी सज़ा नहीं हुई। तो जो मैंने जो आज कहानी सुनाई वो फैक्ट्स एंड फिगर्स पे सुनाई है, कोई विकीपीडिया से कहानी नहीं सुनाई है। मेरे अपने सोर्सेज हैं जो मुझे कहानियाँ मतलब पुराने रिपोर्टर्स कह लीजिए, कुछ कम्युनिटीज़ के लोग कह लीजिए, या फिर पुलिस डिपार्टमेंट वाले कह जो आईओज़ होते हैं वो स्टोरी बताते हैं। तो मैंने बहुत शॉर्ट में आपको स्टोरी बताई है आज की, और अगली जो स्टोरी मैं करूँगा वो टी एन शेषन पे करूँगा। तो तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूँ विराम।